नमस्कार दोस्तों और आज हम बनाएंगे कड़ रुमाली मसाला रोटी दिख्या कितनी प्यारी लगी है दिखने में कितनी अच्छी लगी है किसी के सामने रखेंगि तो कितनी प्यारी लगी खाने में बहटरी आओव बनाते कैसे देखते है उसको सबसे पहले मैंने यहां पर लिया है आधा किलो आटा वीट फ्ला और इतनी ही मैंने सूजी तक्रीवन आधा के लिए और डेड़ सो ग्राम मैंने यहां पर डेशी घींडिया है हलका सा मेल्ड करके अब मैं इन तीने चीज़ों को सॉल्ट की सीजनिंग करने के बाद अच्छी तरह से मिक्स करूँगा और एक अच्छा सा टाइट डो लगाँगा यहां मैंने सॉल्ड डाल दिया है और मैं अच्छी तरह से इसको मिक्स कर दूँगा पानी डालने से पहले मैं कोई मिक्स करना है इसको मौइन कहते हैं पानी बार में डाला जाता है और इस तरह धीर दिकर्के थोड़ा सब पानी डालके मैं इसका एक टाइट डोल लगा तो इसका इलाज भी हमारे पास में है हम बेलते रहिए इसको और लगाता फ्लाप और सूजी की स्प्रेंकल करते रहिए जिसे ये और भी कड़क हो और आपका नीचे चिपके भी नहीं है उसके बाद में क्या करना है कि जो इसकी किनारी है इसको आपको पिज्जा कटर या नाइफ की हल्प से इसकी किनारी काट देनी है इस तरह से इस तरह से किनारी कट गई और उसका साइड पाट है और निकाल दीजे दुबारा इसको बेलिए और इसको और बढ़ा कीजे क्योंकि हमको इसको लगातर बेल के इसको बतला करना है और फिर इसकी किनारी होगी इसको फिर से दुबारा हटा दीजे क्योंकि जो किनारी होती है इतनी बारिक बने गई है अच्छी तरह से अब इसको अच्छी तवे में इसको अच्छी तवे में इसको अच्छी तरह से धीम अज हैंड़ोड से थीन शेक्र क्मद्ध है वीच वहाइन aa एक शेव लेकिए कड़क होगी अब आपकी वाली रोटी एक तरफ से सिख चुकी है लेकिन दूसरी तरफ से आप इसको पलट नहीं सकते हो तो उसका भी इलाज हमारे पास में है हम यहाँ पे एक गैस रेंज जलाके उसकी चारों तरफ से बाहर की जो साइड है उसमें भी दे के वेजबल है जर से बहल प्र जिंजर ग्रींचली धनिया और यहां पर थोड़ा से लैमन जूश मैं अट किया है और मसालों में हम यह पे डालेंगे थोड़ा से ल्माट चारत मसाला गरम मसाला थोड़ी सी डंभ त diffさん और हमारा स्पेशल कबाब मसाला जो की आने वाले वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे बनता है इसका जो प्रेड लगाऊंगा मैं उसमें है देशी घी देगी मिरच कसूरी मेथी सॉल्ट और थोड़ा सा औरेगिन और ब्लैक पेपर यह मैं रोटी के अंदर की रव से जाव तरफ से इसको हमको लगाना है नाव अब करना क्या है कि जो हमने टॉपिंग मुनाई है इसको बिलकुल धीमे-धीमे डालना है और हाथ का सहारा देना है क्योंकि बहुत ही बारिक है क्योंकि जहां से रख भी वहाहीं से टूटेगी है और आपकी बन गई ये कड़क रोमाली रोटी मसाले वाली तो दोस्तों नई चीज है देखिए ट्राइक कीजिए मजा जाएगा और खाईए इसको थैंक्यू धन्यबाद में